हेलो दोस्तों आज हम देखेंगे कि हमने जब फेराड लो पड़ा था तो फेराड लो में हमने क्या क्या था नेगेटिव साइन लिया था इसका रिजन लेंज लो है ये एक्चुली इट शोज दो प्रॉपर्टी ऑफ मेंटेंटिक सर्केट तो मेंटेंट लो के पीछे तो ये स्टेट्मेंट क्या देता है इसको सिंपल कोर्ट्स में कहता हूं अगर मैं लीजिए कोई कंड़क्टर है तो वो कंड़क्टर में अगर फ्लक्स ट्रिंग होता है वो चेंज होता है तो ये मेंट प्रोडूस होगा इमफ क्या करता है दोस्तों इमफ की वज़े से करंट फ्लोगा तो वो करंट ऐसी डिरेक्शन में फ्लोगा के वो बेसिक जो चेंज हुआ है फ्लक्स उसकी एफेट को नलिफाई करता है हमने ये डियाग्राम देखना था अगर माली ये आपका जो करंट फ्लोग हो रहा है जो कंड़क्टर में तो ये इस डारेक्शन हो रहा है और इमफ प्लोगा उसकी वज़े से ये इसकी एफेट को नलिफाई कर पाये इसका मतलब फ्लक्स टेंज की वज़े से जो इमफ इन इसके जो प्रोडक्शन का कोज है उसका उपोस करता है इसको हम लोग पनी टॉन में कह सकते हैं मेरी बिल्ली मुझी को न्याओं इसका मतलब अगर इमफ प्रोड्यूस हुआ फ्लक्स चेंज होने की वज़े से तो इस इमफ की वज़े से करंट ऐसी डारेक्शन में फ्लोग अगर खोगा कि उसके को कोज का इसके वीजन का उपोस हो उसी कारेक्शन करेगा तो यह दोस्तो लेंज लो है मालन लीजीए एक डारेक्शन डारेक्शन मेंण तो यह इसका बेजिक पंडा है दोश्कों और यहां पर आपको पता है कि हम चेंज करेंगे जैसे दोनों के विच में रिलेटिव बुव्मेंट करेंगे तो यहां पर यह में पंडियूस होगा इस इकल तो माइनस एंड डिपाइब बापिस कह रहा हूं जिसकी वज़े से एमफ इंड यूज और यह इसी एफेक्ट देगा कि उसके जो में पोजिशन है वो मैंटेन रहे ओरिजिनल पोजिशन को मैंटेन करने का एक उसका रिजन है तो यह नेगटिव साइन क्या है दोस्तों यह लेंस लोगी वज़े से हमारा जो कंसेप्ट यह है कि आपका जो इमें प्रिम्विश हुआ उसकी एफेक्ट ऐसी रहेगी कि जिस वज़े से इमें प्रिम्विश हुआ यहने चेंज इन फ्लक्स उसी का और पोस करेंगे इसी डि यह है लेंस लोग एनर्जी कंजर्विशन भी बताता है और लेंस लोग न्यूटन थर्ड लोग भी बताता है आप लोग सोचेगा यह आपके लिए है थाइंक्यू एंड किक लर्मिंग